यूपीएससी कोचिंग हादसा। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपीएससी कोचिंग हादसे के बारे में, जैसे कि अभी न्यूज़ चैनलों पे दिखाया जा रहा है कुछ छात्रों के साथ। आज हम उसी बारे में बात करेंगे। सबसे पहली बात तो कोचिंग इंडस्ट्री क्यों चल रही है। देखिए, आज कोचिंग इंडस्ट्री करोड़ों की हो चुकी है। इसका रीजन क्या है, एजुकेशन का क्या अहम रोल है हमारे जीवन में, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे तब पता चलेगा कि ऐसे हादसे क्यों होते हैं। अभी जैसे कि हमने वीडियो बनाया था नीट एग्जाम के बारे में, वहाँ भी कुछ घोटाला हो गया है, तो ऐसी चीज़ें क्यों हो रही है एजुकेशन में, इसके बारे में हम बात करेंगे। क्योंकि हम एजुकेशन को एजुकेशन मानते ही नहीं हैं, हम एजुकेशन को सिर्फ पैसे कमाने का जरिया मानते हैं। और कोचिंगें इसीलिए चल रही है क्योंकि वो गारंटी देती है आपको इंजीनियरिंग और डॉक्टरी में, यूपीएससी में टॉप कराने की या आपको पास कराने की, जिससे आपको अच्छी जॉब मिलेगी। और हम लालच में आके कोचिंगों में लाखों पैसे बर्बाद करते हैं। देखिए, पढ़ाई इसलिए होनी चाहिए कि आपको उससे एजुकेशन मिले, शिक्षा मिले, ना कि आपको उससे अच्छी जॉब मिले, अच्छा पैसा मिले। अगर शिक्षा सिर्फ पैसे के लिए होगी तो कोचिंगें इसी तरह से चलती रहेंगी और काफ़ी लोगों का समय और पैसा बर्बाद होता रहेगा। देखिए, जिसको शिक्षा पाने की एक ललक होती है ना, चाह होती है ना, तो वो बिना कोचिंग के भी अच्छी पढ़ाई कर लेता है। भले उसे डिग्री आए ना आए, उसे नॉलेज लेने से मतलब होता है। लेकिन डिग्री आना इसलिए ज़रूरी है कि अगर अच्छी डिग्री नहीं आएगी तो आपको अच्छी जॉब नहीं मिलेगी। तो लोग इस लालच में कोचिंगों में पैसा भरते हैं कि कोचिंग में अगर हम पाँच लाख रुपए लगा रहे हैं, अगर हमारी अच्छी जॉब लग गई तो उससे कई गुना ज़्यादा पैसा आएगा और ये वसूल हो जाएगा। इसलिए माँ बाप भी कर्जा ले लेके कोचिंगों में पैसे भरते हैं और ये कोचिंग इंडस्ट्री धड़ाके से चलती है, जहाँ पे ज़्यादा भीड़ भी बढ़ने लगी है। कहीं भी किसी भी जगह पे कोचिंगें स्टार्ट कर दी जाती है और जिसका नतीजा फिर ये सब होता है। मैं खुद अपनी बात कर रही हूँ, जब मेरा लड़का ट्वेल्थ में जा रहा था तब मुझे भी ये नहीं समझ में आता था कि एजुकेशन नॉलेज के लिए होती है। मैं मैं भी यही समझती थी कि अच्छी एजुकेशन होगी तो अच्छी जॉब मिलेगी, जॉब अच्छी मिलेगी तो आराम मिलेगा। तो ये चीज़ें पहले मैं ऐसा समझती थी, ऐसा सोचती थी, लेकिन जब से मैंने गीता पढ़ना शुरू किया है, जब से आध्यात्मिक ज्ञान होना शुरू हो गया है, तब से ये समझ में आता है कि ज्ञान का महत्व क्या है। तो अभी हमारे देश में ज्ञान का महत्व ही नहीं समझ रहे लोग, ज्ञान को सिर्फ पैसा कमाने का जरिया समझ रहे हैं। तो जब तक ऐसा होता रहेगा कोचिंग इंडस्ट्री धड़ल्ले से चलती रहेगी। मैंने भी ये गलती की थी, कोरोना का टाइम था, उसके एक साल पहले की बात है, उसी साल की बात है। तो वहाँ पे मेरा बेटा टेंथ में था और उसको मैं वहाँ कोचिंग में डालने गई थी। पाँच लाख रुपए लग रहे थे सिर्फ दो साल की कोचिंग के लिए, और उन्होंने गारंटी ली थी कि जेई मेंस क्लियर करवाएंगे। मतलब इंजीनियरिंग करवाने के लिए मुझे दो साल पहले उसको कोचिंग करवाना पड़ा। और ये चीज़ें क्यों? क्योंकि जो हमारी टेंथ और ट्वेल्थ की शिक्षा है ना, ट्वेल्थ तक की, वो ऐसी है कि उसमें कोई दम नहीं है।
अगर उसमें ही पढ़ाई अच्छी हो जाए तो वैसे ही जेईई मेंस क्लियर कर ले बच्चे, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं सरकार ऐसा नहीं चाहती है कि हमारा देश एजुकेटेड हो। आपने देखा है कि सरकार घबराती है एजुकेटेड लोगों से। एक फिल्म आई थी अनिल कपूर की, अमरीश पुरी की, आ, उसका नाम तो मुझे याद नहीं है, आप कमेंट करके ज़रूर बताना। मैंने उस पर वीडियो भी बनाया था। तो उसमें जो नेता था अमरीश पुरी, अनिल कपूर प्रेस रिपोर्टर था। जब उसका इंटरव्यू लेने लगा तो वो घबरा गया था। घबराहट में उसने अनिल कपूर को एक दिन का सीएम भी बना दिया था। तो आप समझ पा रहे होंगे कि जब नेताओं के सामने पढ़े लिखे लोग आ जाते हैं तो वो कैसे घबराते हैं। वो चाहते हैं कि लोग अनपढ़ रहे ताकि उनकी सत्ता ऐसे ही चलती रहे, लोगों को समझ ना हो, लोगों को ज्ञान ना हो। तो ये गलती जब मैंने भी की थी, उसी समय कोरोना का टाइम आ गया था और सारी कोचिंगें बंद हो गई थी। तो मेरा बेटा घर वापस आ गया और फिर थोड़ा सा ही पैसा दिया था शायद मैंने, दस पंद्रह बीस दिन रहा, उसको खुद ही अच्छा नहीं लग रहा था और मना कर रहा था कि मैं कोचिंग में नहीं जाऊंगा। मैं ज़बरदस्ती उसको भेज रही थी ताकि ये अपने जीवन में कुछ अच्छा कर, अच्छी जॉब मिल जाएगी, के लिए मैं पाँच लाख रुपए देने के लिए तैयार हो गई थी। तो इसी तरह से हर पेरेंट्स होते हैं जो ये चाहते हैं बच्चे अच्छी डिग्री ले लें और वो अच्छी जॉब करें ताकि मेहनत कम करनी पड़े, पैसे ज़्यादा मिले और ज़िंदगी भर की गारंटी मिल जाए, सिक्योरिटी मिल जाए कि जीवन भर अब पैसे आते रहेंगे। तो ये सुविधा के लिए लोग पढ़ाई करते हैं, एजुकेशन लेते हैं, डिग्री लेते हैं। मतलब शिक्षा का मकसद ये नहीं है कि आपको नॉलेज चाहिए, शिक्षा का मकसद ये है कि आपको अच्छी डिग्री चाहिए और अच्छी जॉब चाहिए। आज देखते होंगे आपकी इतिहास है और साइंस है और भी बहुत सारी ऐसी पढ़ाई है जो कि बी ए बी एस सी है, ये चीज़ें कम हो गई हैं और इंजीनियर और डॉक्टर लोग ज़्यादा बनना चाहते हैं क्योंकि इसमें ज़्यादा पैसा है, इन चीज़ों का ज़्यादा महत्व है। यूपीएससी क्लियर करना, ये सब चीज़ें बहुत बड़ी बात मानी जाती है क्योंकि इनमें बड़ा पैसा आता है, इसलिए लोग इनके लिए जान दे के पढ़ाई करते हैं। अब देखिए, जिसके अंदर पढ़ाई करने का जज्बा है, जो पढ़ाई करना चाहता है वो करे तो चलो ठीक है, लेकिन ज़बरदस्ती सिर्फ डिग्री पाने के लिए जो पढ़ाई करने जाएगा वो एक साल में क्लियर नहीं होता, तो फिर दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, जब तक समय रहता है अपना पैसा और जवानी दोनों बर्बाद करते हैं। जिन लोगों को ये समझ में आ जाना चाहिए पहले या दूसरे साल में ही कि एजुकेशन उनके लिए नहीं है, वो नहीं कर पा रहे हैं, वो किसी और चीज़ में अच्छे हैं, उन्हें अपना खुद का बिजनेस करना चाहिए। तो जितना पैसा वो वहाँ बर्बाद करते हैं, अगर उसी पैसे से वो बिजनेस करें तो जीवन में बहुत कुछ कर सकते हैं। लेकिन वो चालीस साल होते होते तब उन्हें ये समझ में आता है, पैंतीस साल तक वो सिर्फ एंट्रेंस एग्जाम की ही तैयारी करते रहते हैं और वो पूरा समय बर्बाद कर देते हैं और फिर उनके पास ना समय बचता है ना ऊर्जा बचती है और फिर बाद में परेशान होते हैं, अपना माथा पीटते हैं कि काश ऐसा नहीं किया होता। लेकिन ये तभी समझ में आएगा जब शिक्षा व्यवस्था सही होगी, जब वास्तव में लोग एजुकेशन को महत्व देंगे, एजुकेशन को इम्पोर्टेंट देंगे। हर आम आदमी ये चाहता है कि उसे मेहनत ना करनी पड़े, फल अच्छा मिल जाए, फल की चाह में ही सब कुछ करते हैं। लेकिन इसमें कोचिंग वाले क्यों आगे बढ़ रहे हैं, इसका भी एक कारण है, इसे भी समझने की ज़रूरत है। क्योंकि जो स्कूली शिक्षा है ना, वो इतनी मजबूत नहीं होती है, वहाँ अच्छी पढ़ाई हो नहीं पा रही। क्यों? क्योंकि वहाँ पे शिक्षकों को अच्छी पेमेंट दी नहीं जाती और अच्छे शिक्षक सारे कोचिंग में चले जाते हैं ज़्यादा पैसे के लालच में। तो जब स्कूलों में अच्छी पढ़ाई नहीं होगी तो कोचिंग फ़ायदा उठाएंगी, और जब कोचिंग फ़ायदा उठाएंगी तो ऐसी इंडस्ट्री आगे बढ़ती रहेंगी और ऐसे हादसे होते रहते हैं। देखिए, जब तक पढ़ाई को भोग का साधन माना जाएगा कि इससे पैसे आएंगे और हम अपनी ज़िंदगी अच्छे मस्त से गुजारेंगे, तब तक आप और जानवरों में कोई अंतर नहीं, क्योंकि जानवर भी सिर्फ भोग के लिए ही जीते हैं। तो इंसान भी अगर भोग के लिए ही जिएगा तो फिर इंसान और जानवर में फ़र्क क्या रह जाएगा। इंसान और जानवर में सिर्फ इतना ही फ़र्क है कि इंसान जानना चाहता है और जानवर जानना नहीं चाहते हैं। लेकिन अगर इंसान जानना चाहता है तो उसे शिक्षा चाहिए, ज्ञान चाहिए। लेकिन आम आदमी ज्ञान से कतराता है, आम आदमी मान्यताओं पे चलता है, वो संसार पे ही लिप्त रहता है, वो सांसारिक ज्ञान तो खूब ले लेता है, लेकिन अगर ज्ञान की बात किया जाए ना तो ज्ञान से दूर हटता है, उसे बिल्कुल ज्ञान नहीं चाहिए। यहाँ तक कि लोग पढ़ाई भी तभी तक करते हैं जब तक उन्हें अच्छी डिग्री नहीं मिल जाती, और डिग्री लेने के बाद वो कभी किताबों को छूना तक नहीं चाहते, देखना तक नहीं चाहते हैं। अगर उन्हें ये कह दिया जाए कि बिना पढ़े ही तुम्हें अच्छा पैसा मिल जाएगा तो, तो पढ़ाई भी ना करें। इन चीज़ों को आप समझो कि मतलब ये होड़ किस चीज़ की लगी हुई है, पैसे कमाने की, भोग करने की। सिर्फ एजुकेशन ही है जो इंसान को इंसान बनाती है, और अगर इंसान एजुकेशन का सम्मान नहीं करेगा तो उसके जीवन में ये सारी प्रॉब्लम तो आती रहेगी और फिर न्यूज़ चैनलों में दिखाया जाएगा। जब तक इंसान स्वरोजगार के ओर आगे नहीं बढ़ेगा, जब तक सरकारी नौकरी के पीछे भागता रहेगा, तब तक ऐसे हादसे होते ही रहेंगे। इन चीज़ों को नहीं रोका जा सकता है। इनका सिर्फ एक ही समाधान है, स्कूलों की शिक्षा अच्छी कर दी जाए, एजुकेशन के प्रति लोगों का सम्मान हो। एजुकेशन को सिर्फ इसलिए नहीं कि डिग्री मिले, इसलिए कि हमें जानना है, हमें शिक्षा चाहिए। जब इस चीज़ का महत्व हो जाएगा और हर पढ़ाई उतनी ही महत्वपूर्ण होगी, ये नहीं कि सिर्फ इंजीनियर और डॉक्टर बनने पे ही उन्हें सम्मान मिलेगा। जो भी इंसान जो भी पढ़ाई कर रहा है, चाहे बीए कर रहा है, चाहे बीएससी कर रहा है, चाहे यूपीएससी कर रहा है, चाहे इंजीनियर, चाहे डॉक्टर, सम्मान बराबर मिलेगा, पैसे से देख के नहीं, उसके एजुकेशन, उसके ज्ञान से उसे सम्मान मिलेगा ना, तब कहीं जाके ये चीज़ें बदल सकती है। टीचरों को ज़्यादा पैसा मिलने लगे तो वो भी पढ़ाई में ध्यान देंगे, स्कूल और कॉलेज को छोड़ के कोचिंग में पढ़ाने नहीं जाएंगे। तो ये सब चीज़ें सरकार ही सुधार सकती है, पर सरकार भी तभी सुधार सकती है जब सरकार भी अच्छी आएगी। अगर सरकार भी अनपढ़ ही आएगी तो वो क्यों एजुकेशन के प्रति इतना खर्चा करेगी? वो तो चाहेगी ना कि लोग ऐसे ही रहें ताकि वो हमेशा ऐसे ही आते रहें।
जब लोगों को ज्ञान हो जाएगा ना, तो फिर वो ऐसे लोगों का चुनाव नहीं करेंगे। ज्ञान से भोग पूरा नहीं होता है, इसलिए लोग ज्ञान से कतराते हैं, इसीलिए ज्ञान को सम्मान भी नहीं देते हैं, वो सिर्फ पैसे को सम्मान देते हैं। इंजीनियर और डॉक्टर बनने पे पैसा मोटा मिलता है, इसलिए लोग इस पढ़ाई को ज़्यादा महत्व देते हैं, इसीलिए इसके लिए कोचिंगें भी धड़ाधड़ खुलती जा रही हैं। तो इन सब चीज़ों का एक ही तरीका है सही करने का, ज्ञान, नॉलेज और नॉलेज के प्रति सम्मान। ज्ञान को अगर पैसों से नहीं, ज्ञान को अगर नॉलेज से लिया जाएगा, जानने के लिए ज्ञान लिया जाएगा, तभी उसका महत्व हो पाएगा, तभी ज़िंदगी में सुधार आ पाएगा, तभी लोग आत्मनिर्भर बन पाएंगे। नहीं तो ऐसे ही भगदड़ मची रहेगी और ऐसे ही हादसे होते रहेंगे। इन चीज़ों को सिर्फ बात करके नहीं रोका जा सकता है, सिर्फ ज्ञान में ही वो ताकत है जो इन चीज़ों को रोक सकती है। और जिस दिन से मुझे ज्ञान आया है, मेरे बच्चों को कोचिंग तो क्या, ऐसे एजुकेशन की ज़रूरत ही नहीं पड़ी जो डिग्री के लिए हो। वो ज्ञान आज भी ले रहे हैं, आज भी एजुकेशन है, अपनी ज़िंदगी अपनी दिनचर्या को जीने के लिए मेहनत भी करते हैं, पैसे भी आ जाते हैं, लेकिन सिर्फ इसलिए कि कोचिंग जाके अच्छे पैसे बनेंगे, ये पढ़ाई उन्हें पसंद नहीं है। और आज भी पढ़ाई कर रहे हैं, पूरा जीवन पढ़ाई करेंगे। जानने के लिए इंसान को पूरी ज़िंदगी पढ़ाई करना पड़ता है, फिर उसके लिए कोई चार साल दस साल की पढ़ाई नहीं होती है। तो आप लोग मेरी बातों से कहाँ तक सहमत हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे अपने दोस्तों और ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।